दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे यूपीपीसीएस मुख्य परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण टॉपिक चट्टान यानी कि Rocks और इसके प्रमुख प्रकार कौन-कौन से हैं। ये जो टॉपिक है चट्टान का, ये सामान्य अध्ययन प्रथम प्रश्न पत्र जो इतिहास, भूगोल, कला, संस्कृति का है, उसमें भूगोल के अंतर्गत महत्वपूर्ण टॉपिक है। ये प्रश्न पूछा भी जा सकता है कि चट्टान किसे कहते हैं और इसके प्रमुख प्रकार कौन-कौन से हैं। तो आइए देख लेते हैं। चट्टान, चट्टान यानी कि Rocks पृथ्वी के क्रस्ट, क्रस्ट यानी कि भूपर्पटी, पृथ्वी के क्रस्ट में मिलने वाले सभी प्रकार के मुलायम और कठोर पदार्थ चट्टान कहलाते हैं। पृथ्वी के भूपर्पटी में मिलने वाले सभी प्रकार के मुलायम पदार्थ और कठोर पदार्थ चट्टान कहलाते हैं। इनका निर्माण विभिन्न प्रकार के खनिजों जैसे सिलिकॉन, एल्यूमिनियम, लोहा, कैल्शियम, सोडियम, पोटेशियम तथा मैग्नीशियम से होता है। तो ऐसे माना जाए कि पृथ्वी के क्रस्ट में तत्वों की संख्या बहुत अधिक है, ये 110 है, लेकिन उसके लगभग जो अंठानवे प्रतिशत से अधिक भाग की संरचना जो है वो मात्र आठ प्रमुख चट्टान निर्माणकारी तत्वों के योगदान से हुआ है। इसमें जो तत्व हैं वो है ऑक्सीजन सैंतालीस प्रतिशत, सिलिकॉन अट्ठाईस प्रतिशत, एल्यूमिनियम आठ प्रतिशत, लोहा पाँच प्रतिशत, इसी प्रकार कैल्शियम, सोडियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम है। क्रस्ट यानी कि भूपर्पटी में खनिजों की कुल संख्या 2000 से भी अधिक है, लेकिन कुल 24 खनिजों को ही चट्टान निर्माता खनिज की संज्ञा दी जाती है। तो हमने देखा कि चट्टान क्या है। पृथ्वी के भूपर्पटी में मिलने वाले सभी प्रकार के मुलायम व कठोर पदार्थ चट्टान कहलाते हैं। इनका निर्माण विभिन्न प्रकार के खनिजों जैसे सिलिकॉन, एल्यूमिनियम, लोहा, कैल्शियम, सोडियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम से हुआ है। अब इस, आगे देख लेते हैं निर्माण के आधार पर चट्टानों के प्रकार कौन-कौन से हैं। तो निर्माण के आधार पे चट्टानों के तीन प्रमुख प्रकार हैं। पहला है आग्नेय चट्टान, आग्नेय चट्टान, दूसरा है अवसादी चट्टान और तीसरा रूपांतरित चट्टान। तो आग्नेय चट्टानें क्या हैं इसके बारे में जान लेते हैं। आग्नेय चट्टान, जो आग्नेय चट्टानें हैं इनका निर्माण क्रस्ट के नीचे उपस्थित तप्त और तरल मैग्मा के ठंडा होने से होता है। आग्नेय चट्टानें रवेदार होती हैं, इन्हें प्राथमिक चट्टान भी कहा जाता है क्योंकि पृथ्वी के उत्पत्ति के बाद इनका निर्माण हुआ था। इसमें मुख्य रूप से ग्रेनाइट, ग्रेनाइट है, डोलेराइट है, मैनेराइट प्रमुख हैं। तो ये आग्नेय चट्टानें जो हैं इनका निर्माण पृथ्वी के नीचे उपस्थित जो तप्त एवं तरल मैग्मा है उसके ठंडा होने से होता है। आग्नेय चट्टान रवेदार होते हैं और इसे प्राथमिक चट्टान कहते हैं। इसमें परतें नहीं होती हैं, ये चट्टानें परतदार नहीं होती हैं और जीवाश्म भी इसमें नहीं पाए जाते हैं। रासायनिक अपक्षय का इन चट्टानों पे बहुत कम प्रभाव पड़ता है, लेकिन भौतिक और यांत्रिक अपक्षय जो होता है उसका प्रभाव बहुत अधिक होता है। तो हमने देखा कि आग्नेय चट्टान क्या है। आग्नेय जो पहला प्रमुख प्रकार है, आग्नेय चट्टानों का निर्माण क्रस्ट के नीचे उपस्थित तप्त एवं तरल मैग्मा के ठंडे होने से होता है। ये रवेदार होती हैं और इन्हें प्राथमिक चट्टान भी कहा जाता है। अब आइए देख लेते हैं चट्टानों का दूसरा प्रमुख प्रकार अवसादी चट्टान। अवसादी चट्टान किसे कहते हैं? अवसादी चट्टान पृथ्वी तल पर आग्नेय व रूपांतरित चट्टानों के अपरदन व निक्षेपण के परिणाम स्वरूप अवसादी चट्टानों का निर्माण होता है। तो क्लियर है, पृथ्वी तल पर आग्नेय और रूपांतरित चट्टानों के अपरदन और निक्षेपण के परिणाम स्वरूप निर्मित चट्टानों को अवसादी चट्टान कहते हैं। इन पुनर्निर्मित चट्टानों में परतों का विकास होने के कारण इन्हें परतदार चट्टान भी कहा जाता है। अवसादी चट्टानें परतदार होती हैं। इनके प्रमुख उदाहरण जो हैं, प्रमुख उदाहरणों में बालू का पत्थर है, चीका मिट्टी है, चूना पत्थर, कोयला और पीट आदि हैं। ये जो अवसादी चट्टानें होती हैं इनके निर्माण में जैविक अवशेषों का भी योगदान होता है। जैसे जो आग्नेय चट्टानें थीं उसमें जीवाश्मों का बहुत कम योगदान होता था या नहीं के बराबर होते थे, लेकिन जो अवसादी चट्टानें हैं उनके निर्माण में जैविक अवशेषों का योगदान अधिक होता है। संपूर्ण क्रस्ट के लगभग 75% भाग पर अवसादी चट्टान विस्तृत हैं, पर क्रस्ट के निर्माण में इनका योगदान मात्र 5% है। तो या ये जो अवसादी चट्टान है, अवसादी चट्टानों को तीन भागों में बांटा जा सकता है। पहला यांत्रिक क्रियाओं से निर्मित चट्टान जैसे बालू का पत्थर है, चीका मिट्टी है, सेल है। दूसरा जैविक तत्वों से निर्मित अवसादी चट्टान जैसे चूना पत्थर है, कोयला है, पीट है। रासायनिक तत्वों से निर्मित अवसादी चट्टान जैसे खड़िया मिट्टी है, सेल खड़ी और नमक की चट्टानें हैं। तो हमने देख लिया अवसादी चट्टानें क्या हैं और इनके प्रमुख प्रकार कौन-कौन से हैं। अब आइए देख लेते हैं चट्टानों का तीसरा प्रमुख प्रकार जो है रूपांतरित चट्टान। रूपांतरित चट्टान क्या होती हैं?
इनके बारे में जान लेते हैं। रूपांतरित चट्टानें ताप एवं दाब के कारण आग्नेय और अवसादी चट्टानों के संगठन तथा स्वरूप में परिवर्तन या रूपांतरण हो जाता है, इसे ही रूपांतरित चट्टान कहते हैं। तो ताप एवं दाब के कारण आग्नेय और अवसादी चट्टानों के संगठन और स्वरूप में परिवर्तन या रूपांतरण हो जाता है, इसी कारण इसे रूपांतरित चट्टान कहते हैं। ये चट्टानें सर्वाधिक कठोर चट्टान हैं और इसमें जीवाश्म नहीं मिलते हैं। ये चट्टानें जो रूपांतरित चट्टानें होती हैं ये सर्वाधिक कठोर होती हैं और इनमें कोई जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं। तो रूपांतरित चट्टानों के जो प्रकार हैं वो जान लेते हैं। अवसादी चट्टानों के रूपांतरण से, जो अवसादी चट्टानों के रूपांतरण से बनी रूपांतरित चट्टानें हैं उनके बारे में जान लेते हैं। अवसादी से रूपांतरित इसमें है शैल से स्लेट बनता है, चूना पत्थर से चूना पत्थर से संगमरमर बनता है, जो रूपांतरित रूप होता है। चूना पत्थर अवसादी चट्टान है, इसके रूपांतरण से संगमरमर बनता है। बालुका पत्थर के रूपांतरण से क्वार्टजाइट बनता है। आग्नेय चट्ट, अब आइए देख लेते हैं आग्नेय चट्टानों के रूपांतरण से कौन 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 सी बनी शैलें हैं। ग्रेनाइट से नीस बनता है और बेसाल्ट से शिस्ट बनता है। जो बेसाल्ट है उसके रूपांतरण से शिस्ट बनता है और बेसाल्ट के रूपांतरण से एम्बीबोलाइट भी बनता है। और कुछ ऐसी चट्टानें हैं जैसे जो रूपांतरित चट्टानें होती हैं, रूपांतरित, उनके रूपांतरण से भी कुछ शैलें बनती हैं। जैसे स्लेट है, स्लेट से रूपांतरण के बाद फाइलाइट बनता है, फाइलाइट से रूपांतरण के बाद शिस्ट, और ग्रैबो है रूपांतरित चट्टान, तो ग्रैबो के रूपांत जो रूपांतरण है उससे सरपेंटाइन बनता है। तो ये था दोस्तों रूपांतरित चट्टानों के प्रकार। अब एक इसे जब आप लास्ट में इसका कंक्लूजन देंगे तो 200 शब्द या 125 शब्द में उपसंहार या निष्कर्ष लिखने की बहुत आवश्यकता नहीं है। आप एक फॉर्मेट बना दीजिएगा, जैसे ये है आग्नेय चट्टानें। आग्नेय चट्टान उत्थान और अपक्षय से अवसादी चट्टान बनती है और अवसादी चट्टानों के दफन ताप और दाब से रूपांतरित चट्टान बनती है। रूपांतरित चट्टानों के संगलन से आग्नेय चट्टान बनती है। इसी प्रकार आग्नेय चट्टानों के पुनर्नवाकरण से रूपांतरित चट्टानें बनती हैं और रूपांतरित चट्टानों के उत्थान, अपक्षय और अपरदन से अवसादी चट्टानें बनती हैं और अवसादी चट्टानों के दफन ताप और दाब से आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है। तो ये आपको एक खाका बना रहना चाहिए, इसका जो फिगर है वो आपके माइंड में सेट होना चाहिए।
ये इसको हम चट्टान चक्र कहते हैं, ये हम चट्टान चक्र इसको कहते हैं। तो ये चट्टान चक्र आपके दिमाग में बना रहना चाहिए, तो आप इसका उत्तर बहुत आसानी से लिख सकते हैं। और जो रूपांतरित चट्टानें हैं तो इसमें भी याद होना चाहिए कि किन चट्टानों के रूपांतरण से कौन-कौन सी रूपांतरित चट्टानें बनती हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने देखा कि चट्टानें क्या हैं या चट्टान किसे कहते हैं, चट्टान के प्रमुख प्रकार कौन-कौन से हैं, आग्नेय चट्टान हैं, अवसादी हैं और रूपांतरित हैं। आग्नेय चट्टानों की विशेषताएं हमने देखी, रूपा अवसादी चट्टानों की क्या विशेषताएं हैं उनके प्रकार देखे हमने, और जो रूपांतरित चट्टानें हैं वो क्या होती हैं। और इसी प्रकार हमने चट्टान चक्र देख लिया कि किस प्रकार से आग्नेय चट्टान और अवसादी चट्टान फिर रूपांतरित चट्टान में कैसे परिवर्तन होता है और ये प्रक्रिया, ये चक्रीय प्रक्रिया कैसे चलती है। दोस्तों इसका pdf जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप वहां से इसका pdf डाउनलोड कर लीजिएगा। मुख्य परीक्षा जो पीसीएस मुख्य परीक्षा है उसके सेकेंड फर्स्ट पेपर के लिए ये टॉपिक महत्वपूर्ण है, आप इसे तैयार कर लीजिएगा। आप इसका नोट्स भी बना सकते हैं। आगे मैं इस अन्य टॉपिक पे भी वीडियो डालूंगा, आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।